जनता जनार्दन का एक पैसा भी बरबाद न हो जाए पैसों का समय पर उप्योग हो और पैसों का जो उप्योग हो वो जनता जनार्दन के लिए काम आए इस संकल्प को लेकर करके हम चलते हैं साथियों आपने अपना स्थे दे कर मुझे जिस तरह अपना रणी बना लिया है उसको मैं तेज विकास करके सबका विकास करके चुकाने का इमांदारी से प्रयास करता रहा हूं करता रहूँगा आज सोला हजार करोड रुपिये से जादा किये योजनाएं इसी दिशा में एक महत्वपुर्ण कदम है भावी और बेनो भारत आस्था अध्यात्मा और तिर्तस्थलों की धर्ती है तिर्ती यात्राओं ने हमें बहतर समाज और बहतर राश्ट के रुप में गड़ा है हमें देवघर को ही देखे तो यहां शीव भी है और शक्ती भी है जोतरलिंग और शक्तिभीट यहां दोनों मौजूद है हर साल लाखों असरत धालो दूर दूर से यहां गंगा जले कर आते हैं देश के अलग-अलग कोने से आते हैं बड़ी भक्तिभाल से आते हैं लोगों को एक दुसरे की भाशा बोली बले समझ आए या ना आए लेकिन हमारी आस्था हमारी सांस्कृतिक विरासत यह सांजी अमानत है भारत की इनी धरोहरों को सुरक्षित करने इन तक पहुंदने का मार्ग आसान बनाने के लिए आज अभूत्पुर्वन निवेश किया जा रहा है बाबा बैदनात दाम हो काशी विश्वनात दाम हो केदारनात दाम हो अयोध्या धाम हो रामा एंड सरकीट हो भगवान बुद्ध से जुड़े पवित्र स्थान हो देश में आस्था अध्यात्म और एतिहासिक मात्व से जुड़े हर स्थान में आदुनिक स्विधाय तैयार की जा रही है साथियों आज परियटन दुनिया के अनेग देशों में एक आकरशक उद्योग के रुपे रोजगार का बहुत बड़ा माध्यम बड़ा हुआ है आज पूरी दुनिया में अनेग देश हैं जिनकी पूरी अर्थिववस्ता सिर्फ और सिर्फ परियटकों के भरों से चल रही है भारत के कोने कोने में परियटन की शक्ति अपार है बहुत सामर्थ पड़ा हुआ है हमें इसे और बढ़ाने की जरूरत है आज दुनिया नए स्थानों को, नए कल्चर को, नई चीजों को देखना चाहती है समझना चाहती है, जूड़ना चाहती है लोग कुछ दसक पहले की विरासत देखकर आखे चोड़ी करती लेते हैं उनको कभी कभी लगता अच्छा है लेकिन जब भारत में आते हैं और यहां हर कौने में, हर पत्थर पे, हजारों साल पुरानी यादे, वहां पर समाईद हुई देखते हैं हजारों साल पुरानी याद महान परंपरा दुनिया जब देखती हैं तो वो चकाचोंद उनके मन को प्रभावित कर देती हैं इसलिए आज यह समय की मांग है कि भारत अपनी विरासत को जाना से ज़्यादा और तेजी के साथ समुरक्षित करें वहां आदुनिक सुविदाएं बढ़ाएं और हम यह पूरे देश में देख रहें कि बीते वर्षों में जिन भी तिरतस्तनों को आदुनिक सुविदाओं से जोड़ा गया वहां यात्रियों की संख्या परियटों की संख्या अनेक गुना बढ़ गई है इसका सीधा लाब वहां रहने वाले आसपास के गाउं के लोग आसपास के जीले के लोग उनको इनका बहुत बड़ा लाब होता है मैं बाबा धाम के आप लोगों को बाबा विश्वनात की नगरी कांशी का एक उदान देना चाहता हूँ जब से कांशी में विकास ने गती पकड़ी है कांशी विश्वनात परिशत का सुंदरी करण हुआ है बनारस आने वाले स्रद्धालों की संक्या में कई गुना बढ़ोत्री हुई है तीन साल पहले की तुलना में इस साल वारा नसी में अभी तक तीन गुना अधिक यात्री आये हैं इस वृद्धी के चलते होटल वाले हो धाबे वाले हो नाव वाले हो ओटो रिक्षा वाले हो फूल पौधे बेचने वाले हो पूजा का सामान बेचने वाले हो इतना ही नहीं चाय बेचने वालों को भी बहुत फाइदा हो रहा है, उनका कारोबार बहुत बड़ा है, वहां जो हस्त सिल्प का काम होता है, कारीगर बुनकर जो सामान बनाते हैं, उसकी विक्री भी बहुत ज्यादा बड़ी है, साथियों, ऐसा ही प्रभाव, हम केदारना दाम में भी देख रहे हैं, जब बहां पुनर निर्मान नहीं हुआ था, जब बहां सुभिदाय नहीं बड़ी थी, तो कपाण खुलने की शुरुवाती दो महिने में, एवरेज दो ढ़ाई लाख यात्री आते थी, इस साल कपाण खुलने के शुरुवाती दो महिनों में, करीब करीब नव लाख स्रद्धालों बाबा केदार के दर्शन कर चुके, ऐसा ही एक उदारण, आपको पता होगा, गुजरात में मा नरदा के तड़ पर, सरदार वल्लब भाई पट्रेल की, विश्व की सबसे उची प्रतिमा बनी है, Statue of Unity, उस जगा पर जाने के आँ, उसके निर्मान के कारण, और वो पुरा छेत्रा, मेरे आदिवासी भाई बेहनों का छेत्र है, वहाँ आदिवासी भाई बेहन के रोजी रोटी कमाते हैं, Statue of Unity बनने के बाद, लाखों की तादाज में हाँ लोग आते हैं, और ये टुरिस्ट, वहाँ पर होटल, वहाँ के डाबों में, हैंडिकाप के सामान करीदना, सेकड़ों करोड रुपे भी खर्च करते हैं, इसका सीधा लाब वहाँ रहने वाले लोगों को हो रहा है, मेरे आदिवासी भाईयों बेहनों को हो रहा है, यानि जब परियतन बढ़ता है, तो इसका फाइदा गरीब को होता है, आदिवासी को होता है, दलीत, वंचित, पिछडे को होता है, चार खंड ने भी बढ़ती हुई connectivity आस्था के स्थलों का सुन्दरी करन परियतन को बढ़ाएगा यहाँ पर रोजी रोटी को अवसर देगा नव जमानों के लिए नए मौके मिलेंगे स्थानिय लोगों की आय बढ़ेगी यह हमारी सरकार के लिए बहुत गर्व की बात है कि 15 नवंबर हर कोई गर्व करता है पुरे देश में 15 नवंबर पगवान बिर्शा मुंडा के जन्म दिवस को हमने जन जातिये गवरव दिवस गोशित किया है और अब पूरा हिंदुस्तान हर वर्ष इस बात को मनाएगा धर्टियावा बिर्शा मुंडा के बहतरीन और अधुनिक संग्राले के निर्मान का सोभाग्य भी हमें ही मिला है मुझे विश्वास है जो परियोजनाए आज हमने शुरू की है वो जारखन के विकास को नई गती देने जा रही है भाई यो और बेनो हमारे लिए सब का साथ सब का विकास सब का विश्वास और सब का प्रयास ये सिर्व नारा नहीं है कल जो आप दीब जला रहे थे आज रास्ते पर उमंग उत्सा से जो उमर पड़े थे और आज भी जहां मेरी नजर पहुत रही है लोग ही लोग है इसका मतलब है कि लोगों को विकास चाहिए और विकास के लिए सब का साथ मिलता है और सब का साथ सब का विकास ये मोडेल आज देव घर में सब के सामने नजर आ रहा है भाई यो बैनों ये जो विकास हो रहा है ये सिर्फ एक नारा बोलने के लिए नहीं है कि हमारी निश्चा का प्रमाण है हमारी नियत का प्रमाण है हमारे परिश्रम का प्रमाण है बीते आठ वर्षों में हमें उनको ससक्त किया है जिनको पहले सिर्व राज नितिक नारों में समेट दिया गया था वो गरीब वो आदिवासी वो दलीग वो फिछड़ा वो हमारी बेहने बेटियों जिनका नमबर हमेशा सबसे अंत में आता था वो आज हमारी सरकार के लिए पहली पंक्ति में है हमारी प्रात्विक्ताओं में पहले पाइदान पर है